Hi everyone, welcome back to another video. इस वीडियो के अंदर हम Box component की रिलेटेड डिस्कस करेंगे। तो बेसिकली Box component जो है ना हमारे पास एज अ ओल्ड डिव भी है और इसके जो है ना हम एज अ wrapper component के तौर पे यूज़ करते हैं। तो चलिए इसके हम जो है ना एक प्रैक्टिकल एग्जांपल देख लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं एक फ़ाइल क्रिएट कर लूँगा mui Box के नाम से। अब जो है ना यहाँ पे मैं एक बेसिक कंपोनेंट यहाँ पे क्रिएट कर लेता हूँ और हम जो है ना अब क्या करेंगे, इस यहाँ पे जो है ना इंपोर्ट में कर लूँगा Box component को, ठीक है। मैं यहाँ से इसको रिमूव करता हूँ और यहाँ पे राइट करता हूँ Box और from M U I material. Next क्या करूँगा, जो हमने Box इंपोर्ट किया है उसको हम डिव की जगह यहाँ पे राइट कर देंगे। अब Box के अंदर जो है ना यहाँ पे हम कोई भी टेक्स्ट राइट कर देते हैं, जैसे कि मैं राइट करता हूँ हनी वेब और इसको मैं सेव करता हूँ। अब हम इसको जो है ना अपने ब्राउज़र के ऊपर रन करेंगे, तो उसके लिए मैं जाऊँगा ऐप डॉट जे एस के अंदर और यहाँ पे मैं इसको इंपोर्ट कर लूँगा, इंपोर्ट mui Box और उसके बाद जो है ना यहाँ पे मैं इसको यूज़ भी कर लूँगा कंपोनेंट को। तो यहाँ पे मैं राइट करूँ mui Box एंड इस तरह, ठीक है। अब नेक्स्ट टाइम में क्या करेंगे, हम ब्राउज़र के ऊपर जाएंगे और यहाँ पे देखो हमें जो है ना यहाँ पे हनी वेब शो हो रहा है, ठीक है। अब इसको मैं इंस्पेक्ट करता हूँ तो यहाँ पे देखना आप जो है ना हमारे पास Box component वो कन्वर्ट हो चुका है हमारे पास डिव कंपोनेंट के अंदर, ठीक है। तो बेसिकली Box component जो होता है वो हमारे पास एक डिव ही होता है। अब जो है ना आप इसके जो है ना जहाँ पे जैसे एलिमेंट डिव हमने राइट किया है इसको आप चेंज भी कर सकते हो, जो कोई भी आप जो है ना यहाँ पे इसका एलिमेंट यहाँ पे राइट कर सकते हो एचटीएमएल के जो भी आते हैं। और उसके बाद जो है ना आप यहाँ पे जो है ना एचटीएमएल में जो सिमेंटिक टैग आते हैं वो भी यूज़ कर सकते हो, तो उसको भी हम देख लेते हैं। तो हम जाएंगे mui Box file के अंदर और यहाँ पे जो है ना मैं कंपोनेंट प्रॉप्स यूज़ करूँगा और कंपोनेंट प्रॉप्स के अंदर हमारे पास जो है ना आप यहाँ पे एलिमेंट भी दे सकते हो एचटीएमएल के और सिमेंटिक टैग भी दे सकते हो। जैसे कि यहाँ पे मैं एलिमेंट स्पेन देता हूँ, ठीक है, सेव करता हूँ, ब्राउज़र के ऊपर जाते हैं तो यहाँ पे देखो अब हमारे पास जो डिव था वो चेंज होकर स्पेन में आ चुका है, ठीक है। अब ये ना अगर आप सिमेंटिक टैग लगाना चाहते हो like आर्टिकल, ठीक है, सेक्शन, नवबार या हेडर, तो वो भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे मैं राइट करता हूँ सेक्शन, तो अब हमारे पास जो Box component होगा वो कन्वर्ट हो जाएगा हमारे पास सेक्शन के अंदर, ठीक है। तो आप इस तरह भी कर सकते हो। उसके बाद जो है ना यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है कि हम जो है ना डिव की जगह Box component को ही क्यों यूज़ करते हैं। तो Box component में जो है ना एस एक्स प्रॉप्स आती है, ठीक है, जिसके अंदर जो है ना आप यूज़ कर सकते हो कस्टम स्टाइलिंग, ठीक है। तो उसको भी हम देख लेते हैं। और एस एक्स जो होता है हमारे पास, यहाँ पे मैं इसको रिमूव कर देता हूँ और यहाँ पे मैं राइट करता हूँ एस एक्स, ठीक है। एस एक्स के अंदर जो है ना जब भी हम CSS की प्रॉपर्टीज़ देते हैं तो वो हम जो है ना एज ऑब्जेक्ट में देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे कि आप अगर इसके बैकग्राउंड को चेंज करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। मैं नाम जो राइट करूँगा बैकग्राउंड और उसके बाद जो है ना यहाँ पे आप राइट कर सकते हो, कोई भी बैकग्राउंड देना चाहते हो, जैसे कि मैं यहाँ पे राइट करता हूँ primary dot main. And next अगर मैं इसकी जो है ना कलर को चेंज करना चाहता हूँ तो वो भी मैं कर सकता हूँ। यहाँ पे मैं ऐड करूँगा कलर और कलर हमारे पास आ जाएगा वाइट। और उसके बाद जो है ना अगर इसकी हाइट को मैं चेंज करना चाहता हूँ तो वो मैं यहाँ पे राइट करूँगा हाइट एंड मैं यहाँ पे राइट कर दूँगा हंड्रेड पिक्सल। वेट भी आप इसकी चेंज कर सकते हो वेट, और उसके बाद यहाँ पे मैं ऐड कर दूँगा हंड्रेड पिक्सल। तो इसको हम जो है ना इनक्लोज कर लेते हैं हंड्रेड पिक्सल, ठीक है। तो जाते हैं आप ब्राउज़र के ऊपर, यहाँ पे देखो हमें जो है ना जो बैकग्राउंड इसका था ना वो हमें शो नहीं हो रहा, ठीक है। तो अगेन जाएंगे हम यहाँ पे और बैकग्राउंड यहाँ पे मैं राइट करूँगा कलर, सेव करता हूँ। तो I hope अब जो है ना हमें कलर दिखाई देगा। तो यहाँ पे देखो हमें यहाँ पे जो है ना कलर भी शो हो रहा है, ठीक है। बैकग्राउंड कलर शो हो रहा है, टेक्स्ट का कलर हमारे पास चेंज हो चुका है और इसके अंदर आप पैडिंग भी दे सकते हो। तो अगेन वापस जाता हूँ और यहाँ पे मैं इसकी पैडिंग जो है वो मैं यहाँ पे सिक्सटीन पिक्सल कर देता हूँ। और यहाँ पे हम ऑब्जेक्ट यूज़ करें तो यहाँ पे मैं कॉमा राइट करूँगा और सेव, और यहाँ पे देखो अब इसकी जो है ना हमारे पास पैडिंग भी आ चुकी है। तो इस तरह जो है ना आप एस एक्स प्रॉप्स का यूज़ करके आप इसको कस्टम स्टाइलिंग भी दे सकते हो, ठीक है। एंड उसके बाद जो है ना अगर आप इसके ऊपर होवर लगाना चाहते हो तो वो भी लगा सकते हो कि जैसे कि यहाँ पे हम होवर करें तो इसका बैकग्राउंड कलर चेंज हो जाए या इसकी जो है ना वेट या हाइट जो है ना वो चेंज हो जाए, तो वो भी आप कर सकते हो। तो मैं जाऊँगा वी एस कोड के अंदर, यहाँ पे आप राइट करोगे एंड और यहाँ पे आप next colon and hover write करोगे और उसके बाद जो है ना इसको अगेन ऑब्जेक्ट के अंदर जो है ना कन्वर्ट कर दोगे। और यहाँ पे जो है ना मैं अब राइट करूँगा background colour primary light, save करता हूँ। अगेन जाते हैं ब्राउज़र के ऊपर, तो यहाँ पे देखो मैं होवर करता हूँ तो इसका बैकग्राउंड कलर जो है ना वो चेंज हो रहा है। तो आप इस तरह जो है ना इसको चेंज कर सकते हो, ठीक है। यानी कस्टम स्टाइल से भी इस कंपोनेंट को आप स्टाइल कर सकते हो। उसके बाद जो है ना यहाँ पे मैं आपको एक और चीज़ बता दूँ कि इसके अंदर जो है ना हमारे पास डिफरेंट प्रॉप्स भी आ जाती है जो आप यूज़ कर सकते हो Box component के अंदर, तो वो भी हम जो है ना यूज़ कर लेते हैं। तो मैं अगेन जाऊँगा ब्राउज़र के ऊपर और इस Box component के बाद जो है ना हम एक और Box component यहाँ पे राइट करेंगे, Box. अब जो है ना इस Box component के अंदर हम राइट करेंगे तो यहाँ पे इसने जो है ना हमें एरर दिया है, तो इसको हम जो है ना फ्रेगमेंट के अंदर इनक्लोज कर देते हैं। तो सारे कोड को मैं यहाँ पे react फ्रेगमेंट यूज़ करता हूँ और इसको हम जो है ना क्लोज कर देते हैं इस फ्रेगमेंट के अंदर। अब जो है ना इस Box जो कंपोनेंट है इसके अंदर मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जो है ना अब मैं प्रॉप्स यूज़ करूँगा और उसकी हाइट वेट और जो कलर होगा ना उसको चेंज करूँगा। तो उसके लिए हमारे पास सबसे पहले जो है ना मैं यहाँ पे राइट करता हूँ हाइट, और हाइट में हमारे पास वैल्यू आ जाएगी हंड्रेड पिक्सल।
ठीक है। उसके बाद अगर आप इसकी वेट चेंज करना चाहते हो तो वेट प्रॉप्स यहाँ पे मैं राइट करूँगा और यहाँ पे इसको भी मैं राइट कर देता हूँ हंड्रेड पिक्सल। और अगर आपने इसकी पैडिंग चेंज करनी है तो आप यहाँ पे सिंपल पी राइट करोगे, ठीक है, और उसमें वैल्यू दे दोगे टू या वन, ठीक है। तो आप कोई भी वैल्यू दे सकते हो या थ्री भी दे सकते हो अपनी मर्ज़ी के हिसाब से, ठीक है। यहाँ पे मैं राइट करता हूँ टू एंड उसके बाद जो है ना अगर आप इसके बैकग्राउंड कलर को चेंज करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। यहाँ पे आप राइट करोगे बी जी कलर एंड यहाँ पे आप राइट कर दोगे कोई भी कलर अगर देना चाहते हो आप, जैसे कि मैं यहाँ पे देना चाहता हूँ सक्सेस। एंड उसके बाद जो है आप इसके अंदर डिस्प्ले प्रॉपर्टी भी यूज़ कर सकते हो। तो उसके लिए हमारे पास प्रॉप्स आती है डिस्प्ले नाम से और यहाँ पे इसमें आप जो है ना राइट कर दोगे फ्लैक्स या ब्लॉक, जो भी आप राइट करना चाहते हो, ठीक है। तो सेव करते हैं इसको और ब्राउज़र के ऊपर जाते हैं, रिलोड करता हूँ इसको मैं। तो यहाँ पे जो है ना हमें अभी कुछ भी दिखाई नहीं दिया, ठीक है। तो देख लेते हैं क्या इशू आ रहा है इसमें। यहाँ पे हमने हाइट दी है हंड्रेड पिक्सल, वेट भी दी है और बीजी कलर जो है हमारे पास सक्सेस। तो यहाँ पे जो है ना हम कलर को चेंज कर लेते हैं सक्सेस डॉट लाइट या मेन कर देते हैं, ठीक है। सेव करते हैं तो यहाँ पे देखो अब हमें यहाँ पे कलर जो है ना शो हो रहा है, ठीक है। तो इस तरह जो है ना आप इसके अंदर प्रॉप्स के ज़रिए भी जो है ना इसकी स्टाइलिंग कर सकते हो। अगर आप कस्टम CSS लगाना चाहते हो तो वो भी आप लगा सकते हो और अगर आप प्रॉप्स का यूज़ करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। एंड उसके बाद जो है ना मैं आपको यहाँ पे प्रॉप्स दिखा देता हूँ कि आप कौन कौन सी यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। तो उसके लिए मैं जाऊँगा यहाँ पे और यहाँ पे मैं जो है ना आपने जाना है M U I dot com system properties के अंदर। मैं इसको स्क्रॉल डाउन करता हूँ तो यहाँ पे जो है ना आपको सारी प्रॉप्स मिल जाएंगी, यहाँ पे देख रहे हो, ठीक है। बॉर्डर एंड उसके बाद जो है ना आपके पास border bottom, border colour, border left, border radius and नीचे जाओ फ्लेक्स, फ्लेक्स डायरेक्शन, तो ये सारी चीज़ें जो है ना आप यूज़ कर सकते हो। तो आप जो है ना एक बार इनको रीड आउट कर लेना। तो I hope यहाँ तक जो है ना आपको सब कुछ क्लियर होगा। तो thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
If you find this video helpful, please like, share, and subscribe to my YouTube channel. You can also follow me on Instagram, Linkedin, and Patreon for more tips and tricks. Link in description.